साल 2023 दिसंबर का महीना, ये साल ShahRukh Khan के कमबैक का साल था। बॉक्स ऑफिस पर पठान और जवान ने 1000 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन किया था। अब सबकी नजर डंकी पर थी। डंकी सोलो रिलीज नहीं थी, सिनेमाघरों में उसकी सीधी भिड़ंत प्रभास की फिल्म सालार से होने वाली थी। दोनों फिल्मों के मेकर्स ऑडियंस को खींचने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे। इस बीच खबर आती है कि ShahRukh Khan ने अपने घर पर एक प्राइवेट पार्टी रखी। देश भर से बड़े डिस्ट्रीब्यूटर्स और एग्जीबिटर्स को बुलाया। कुछ जगह छपा कि शाहरुख डिस्ट्रीब्यूटर्स को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा टेरिटरीज और सिनेमाघरों में उनकी फिल्म दिखाई जाए, इसलिए ये पार्टी रखी गई है। हालांकि बॉलीवुड हंगामा की एक रिपोर्ट के मुताबिक शाहरुख ने उन लोगों से सिर्फ इतना कहा कि दोनों फिल्मों को बराबर स्क्रीन देना। पूरा सवाल आकर उठता है कि ये लोग कौन हैं और ये टेरिटरीज कैसे काम करती हैं जिन्हें अपने कंट्रोल में लाने के लिए स्टार्स कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। indian film industry की टेरिटरी का इतिहास नया नहीं है। इस देश के बनने से पहले ये टेरिटरी बनी थी। उन्हीं के तहत देश के अलग अलग हिस्सों में फिल्में पहुंचती हैं। डिस्ट्रीब्यूटर्स, प्रोड्यूसर्स से अपनी टेरिटरी के हिसाब से फिल्म के राइट्स खरीदते हैं और उसे रिलीज और मार्केट करने का काम करते हैं। जिन टेरिटरीज के लिए फिल्में खरीदी जाती उनके बारे में बताएंगे। साथ ही जानने को मिलेगा कि बीते दशकों में इन टेरिटरीज में क्या बदलाव आए। इस कहानी में अंग्रेज हैं, amitabh bachchan हैं और तीनों खान हैं। हमने ट्रेड एनालिस्ट तरन आदर्श से पूछा कि टेरिटरीज की शुरुआत कब हुई थी। लेट 70s में अपना करियर शुरू करने वाले तरन भी किसी तारीख पर उंगली नहीं रख पाए। उनके मुताबिक ये कोई बता ही नहीं सकता कि ये सब शुरू कब और कैसे हुआ था। हालांकि अपनी किताब प्रोड्यूसिंग बॉलीवुड में तेजस्विनी गंती लिखती हैं कि 1930 के दशक में टेरिटरीज की शुरुआत हुई थी, खासतौर पर उस दौर में जब बोलने वाली फिल्में बनने लगी थीं। उन फिल्मों की वजह से दर्शकों का मार्केट बड़ा हुआ, नतीजतन एक सिस्टम बनाने की जरूरत पड़ी। उस समय भारत में अंग्रेजों का राज था। आज जिस तरह देश में विभिन्न राज्य हैं, तब अंग्रेजों ने औपनिवेशिक भारत को अलग अलग प्रांतों में बांटा हुआ था। उन्हीं प्रांतों के आधार पर इन टेरिटरीज के नाम और सीमाएं तय हुई। एक दशक बाद देश आजाद हो गया था, लेकिन किसी को भी टेरिटरी वाले सिस्टम में बदलाव करने की जरूरत महसूस नहीं हुई। एक पॉइंट के बाद ये सभी के लिए सुगम बन गया। यही वजह है कि आज भी वही पुराना सिस्टम चल रहा है, बस समय के साथ bombay circuit का नाम बदलकर mumbai circuit हो गया है। इन टेरिटरीज में मुंबई के साथ कौन कौन से नाम शामिल हैं, अब वो बताते हैं। सबसे पहले mumbai circuit. इस सर्किट में सिर्फ मुंबई नहीं आता, पुणे, कोल्हापुर और सोलापुर में दिखाई जाने वाली फिल्में भी इसी सर्किट के डिस्ट्रीब्यूटर्स के हाथ में होती हैं। साथ ही गोवा और गुजरात भी इसका हिस्सा है। इनके अलावा कर्नाटक के बेलगावी और हुबली जैसे इलाके भी इसी सर्किट के अंतर्गत आते हैं। दिल्ली यूपी सर्किट, नाम में सिर्फ दिल्ली और उत्तर प्रदेश है, लेकिन इनके साथ ही उत्तराखंड भी इसी सर्किट के अंतर्गत आता है। दिल्ली, लखनऊ, कानपुर इस टेरिटरी के कुछ मुख्य सेंटर हैं। ईस्ट पंजाब सर्किट, अंग्रेजों के समय में पंजाब को ईस्ट और वेस्ट में बांटा गया। वेस्ट पंजाब आज पाकिस्तान है, बाकी ईस्ट पंजाब सर्किट में पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर आते हैं। ट्रेड एनालिस्ट कोमल नाहटा के मुताबिक गुरुग्राम, फरीदाबाद, चंडीगढ़, अमृतसर, लुधियाना, जलंधर और जम्मू इस सर्किट के मेन सेंटर हैं। कोमल बताते हैं कि एक वक्त पर ऐसा माना जाता था कि इस सर्किट में सिर्फ एक्शन फिल्में चलती हैं, लेकिन समय के साथ ये ट्रेंड बदल गया। ईस्टर्न सर्किट, पहले ईस्टर्न सर्किट अपने आप में एक सर्किट था, लेकिन समय के साथ इसके सब सर्किट्स बनते चले गए और वो इतने बड़े हुए कि उन्हें अपने आप में एक सर्किट माना जाता है। आपको इसके सब सर्किट्स बता देते हैं। West Bengal circuit, Bihar, Jharkhand, Nepal circuit. लोगों को हैरानी होती है कि mumbai circuit में गुजरात कैसे आ सकता है। उससे भी बड़ा हैरानी का सबब यह है कि बिहार के सर्किट से नेपाल कैसे जुड़ा हुआ है, जबकि वो अपने आप में एक अलग देश है। कहा जाता है कि जब डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस की शुरुआत हो रही थी तभी से नेपाल को बिहार के साथ जोड़कर देखा गया। पहली वजह तो ये कि दोनों बॉर्डर साझा करते हैं और दूसरी की वहां भी हिंदी फिल्मों की मांग रही है। असम सर्किट और चौथा है Odisha circuit, CP Berar, central India, Rajasthan. एक पॉइंट पर central province and Berar, central India और राजस्थान के डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स सिर्फ एक ही इंसान खरीदता था, लेकिन अब ये टूटकर तीन सर्किट बन चुके हैं, CP Berar, CI और राजस्थान। उसी हिसाब से हर जगह के अलग अलग राइट्स खरीदे जाते हैं। CP Berar में महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के हिस्से आते हैं। CI यानी सेंट्रल इंडिया, इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश के सेंटर्स आते हैं जैसे इंदौर, भोपाल, उज्जैन। राजस्थान सर्किट में पूरा राज्य आता है। जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, उदयपुर और श्री गंगानगर इसके मुख्य सेंटर्स हैं। साउथ इंडिया सर्किट, साउथ का सर्किट भी समय के साथ बढ़ चुका है। अब इसके चार प्रमुख सब सर्किट सिर्फ सब सर्किट नहीं रहे, उनको चाहिए फुल इज्जत। ये सर्किट बन चुके हैं। निज़ाम सर्किट, तेलंगाना और महाराष्ट्र के कुछ हिस्से इस सर्किट में आते हैं। साउथ इंडियन सर्किट में हिंदी फिल्में तोड़फोड़ किस्म की कमाई नहीं कर पाती। इकलौते निज़ाम सर्किट से ही हिंदी फिल्म के मेकर्स को पॉजिटिव रिजल्ट मिलते हैं। इसकी वजह है कि तेलंगाना में हिंदी का थोड़ा प्रभाव रहा है और महाराष्ट्र के कुछ हिस्से भी इसमें पड़ते हैं। मैसूर सर्किट, कर्नाटक के मैसूर और बेंगलोर जैसे शहर इस सर्किट का हिस्सा हैं। आंध्रा सर्किट, आंध्र प्रदेश के शहर और नगर इस सर्किट के अंतर्गत आते हैं। तमिलनाडु केरला सर्किट, तमिलनाडु और केरल के सभी शहर, नगर और गांव इस सर्किट के अंदर आते हैं। ओवरसीज सर्किट, इंडिया के बाहर जिन भी देशों में फिल्में रिलीज होती हैं वो ओवरसीज मार्केट में आती हैं। पहले पूरा ओवरसीज मार्केट एक कैटेगरी में पड़ता था, लेकिन लेट 90s में आकर अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम में अलग अलग फिल्में भी रिलीज की जाने लगी।
मान लीजिए कि किसी डिस्ट्रीब्यूटर ने एक सर्किट के राइट्स खरीद लिए, अब उसे एक सब सर्किट के लिए अच्छा पैसा मिल रहा है, तो वो क्या करेगा? सिंपल, उस सब सर्किट के राइट बेच देगा और बाकी सर्किट के राइट्स अपने पास रखेगा। जब अक्षय कुमार की फिल्म खिलाड़ी 786 आई थी तब एरोस इंटरनेशनल के पास mumbai circuit के राइट्स थे, लेकिन उन्होंने गुजरात और सौराष्ट्र के राइट किसी और को बेच दिए। दोनों तरफ से उनका मुनाफा हुआ। खिलाड़ी 786 एक बड़ा उदाहरण है जहां डिस्ट्रीब्यूटर ने सब सर्किट के राइट किसी और को बेच दिए। इंसान की बांटने की आदत बहुत पुरानी है, जैसा कि अंग्रेजी में कहते हैं ओल्ड हैबिट्स डाई हार्ड, यानी पुरानी आदतें आसानी से नहीं जाती। पहले फिल्म इंडस्ट्री के डिस्ट्रीब्यूशन को टेरिटरीज में बांटा, फिर सब टेरिटरी बनी और उसके बाद नंबर आया क्लास का। कमाई के हिसाब से सेंटर्स को बांटा गया, नाम पड़े ए, बी और C class centre. A class में बड़े शहर आते थे, पढ़ी लिखी जनता इसकी ऑडियंस थी। बी और सी क्लास में छोटे शहर, गांव के सिनेमा आते थे। टूरिंग सिनेमा की गिनती भी इसी के अंदर होती थी। बेसिकली टूरिंग सिनेमा वो होते थे जहां किसी गांव में पर्दा लगाया जाता था और कुछ लोगों की भीड़ फिल्म देखने जमा होती। ऐसे सिनेमा का कोई हिसाब किताब नहीं होता था, इसलिए टिकट की गिनती का पता नहीं चलता। एक समय के बाद ये सिनेमा बंद हुए। दूसरी ओर पायरेसी मार्केट में आई। नतीजतन ए और बी सी क्लास के बीच का गैप कम होने लगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि कौन सी टेरिटरी फिल्मों का मुकद्दर बनाती है। 70s तक मार्केट में bombay circuit का वर्चस्व कायम रहा। ये माना जाता था कि अगर bombay circuit में आपकी फिल्म चल गई तो बाकी सर्किट से भी गुड न्यूज़ ही मिलेगी। कोमल नाहटा बताते हैं कि bombay circuit को बेस मानकर राइट्स की कीमत तय की जाती थी। जैसे मान लीजिए कि किसी फिल्म के राइट्स bombay circuit में 2 करोड़ में बिके तो वो उसकी 100% कीमत हो गई। अब बाकी सर्किट्स में उसके परसेंटेज के हिसाब से कीमत तय होगी। साल 1996 में दिए एक इंटरव्यू में तरन आदर्श कहते हैं कि मास सेंटर यानी छोटे शहर वाली टेरिटरीज ये तय करती है कि आपकी फिल्म चलेगी या नहीं। वहीं से डिस्ट्रीब्यूटर अपनी लागत वसूल करते हैं। तेजस्विनी गंती से हुई बातचीत में तरन कहते हैं, हम सिर्फ बॉम्बे, दिल्ली और कलकत्ता के लिए फिल्में नहीं बनाते, हम रायपुर, भिलाई, गुजरात, बिहार और पंजाब के सेंटर्स के लिए भी फिल्में बनाते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि शहरों से ज़्यादा फिल्में ऐसे सेंटर्स में चलें। बम्बई में हिट हुई फिल्म का मतलब ये नहीं कि उसे सब अपनाएंगे, उसे सभी से स्वीकृति मिलनी चाहिए। आपको बी और सी क्लास सेंटर को अपील करने की भी ज़रूरत है, तभी आपको पता चलेगा कि आपकी पिक्चर में कितना दम है। तरन की बात के समर्थन में आमिर की गुलाम याद आती है। फिल्म ने bombay circuit में अच्छा पैसा पीटा। डिस्ट्रीब्यूटर्स ने जितने में राइट्स खरीदे, फिल्म ने उससे 3 गुना ज़्यादा कमाई की। उस सर्किट में फिल्म सुपर हिट थी, लेकिन फिर भी इसे यूनिवर्सल हिट का दर्जा नहीं मिला। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है कि बॉम्बे की तुलना में ये फिल्म बाकी टेरिटरीज में कुछ खास कमाई नहीं कर सकी।
70s की शुरुआत का दौर, राज कपूर अपने मंझले बेटे ऋषि को लॉन्च करने वाले थे। बॉबी को उनकी डेब्यू फिल्म के तौर पर चुना गया। उस समय हिंदी फिल्में सबसे पहले बॉम्बे टेरिटरीज में रिलीज की जाती थी, क्योंकि उस सर्किट से हमेशा हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के स्टार्स को प्यार ही मिला था। लेकिन बॉबी के केस में ऐसा नहीं हुआ। तरन आदर्श बताते हैं कि बॉबी पहले नॉर्थ इंडिया में रिलीज हुई। सबसे पहले फिल्म को दिल्ली, उत्तर प्रदेश और पंजाब वाले सर्किट में उतारा गया। या तो मेकर्स कोई प्रयोग करना चाहते थे, वरना जान चुके थे कि बड़े शहर भले ही जेब गर्म कर दें, लेकिन स्टार छोटे शहरों से ही बनते हैं। 70s और उससे पहले फिल्मों को टेरिटरी के हिसाब से रिलीज़ किया जाता था। उस समय कोई फिल्म पूरे देश में रिलीज़ नहीं होती थी। जैसे amitabh bachchan की फिल्म महान पहले bombay circuit में, फिर दिल्ली और फिर यूपी, उसके बाद पंजाब में और लास्ट में केरल में रिलीज़ हुई थी। समय की सुई ने लंबी छलांग मारी। कैलेंडर पर 80s सवार हो चुका था। सिनेमा जगत में एक ढर्रा बनने लगा था। डिस्ट्रीब्यूटर्स ने एक पैटर्न बना लिया और उसी पर घिसाई चलती रही। अगर एक्शन फिल्म है तो उसे छोटे शहरों में रिलीज किया जाएगा, खासतौर पर पंजाब और राजस्थान में। अगर उत्तेजक किस्म का सिनेमा है तो उसे बिहार और बंगाल भेजा जाएगा। अगर कोई शहरी कहानी है जहां मेलोड्रामा ना के बराबर है तो उसे bombay circuit के लिए बेस्ट माना जाएगा। पंजाब के एक डिस्ट्रीब्यूटर ने 90s में दिए इंटरव्यू में कहा था कि पंजाब में देओल परिवार को पसंद किया जाता है, इसलिए उनकी फिल्में तो यहाँ चलेंगी ही। यही वजह है कि धर्मेंद्र, सनी और बॉबी देओल की फिल्मों को पंजाब में पहले रिलीज किए जाने की कोशिश रहती थी। ऐसा नहीं था कि इन डिस्ट्रीब्यूटर्स ने शुरुआत में प्रयोग नहीं किए। रोमांस और हार्डकोर लव स्टोरी वाली फिल्में बिहार और बंगाल में रिलीज की गई, लेकिन वहां ऐसी गिनती की फिल्में ही चलती थीं। वहां के एक डिस्ट्रीब्यूटर ने एक पुराने इंटरव्यू में कहा था कि सिनेमा उस जनता की पहली प्राथमिकता नहीं, उनकी पहली प्राथमिकता पेट में जाने वाली रोटी है, इसलिए वो हर टिकट खरीद कर फिल्म नहीं देख सकते। उनके लिए फिल्म का पर्यायवाची मनोरंजन है, जिससे फिल्म से उन्हें मनोरंजन मिलेगा वो बस वही देखने जाएंगे। उन्हें सोशल कमेंट्री में कोई दिलचस्पी नहीं है। अपने समय में बहुत सारा उत्पात मचाने के बाद 80s का दौर भी ढलने को था। तभी उदय होने वाला था 3 सुपरस्टार्स का, जो हिंदी सिनेमा की दशा दिशा बदल कर रख देंगे। आमिर खान की कयामत से कयामत तक और सलमान खान की मैंने प्यार किया ने सारे ढर्रों को हवा में उछाल दिया। शाहरुख की दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे की कामयाबी से साफ हो चुका था कि जनता सिर्फ एक्शन नहीं देखना चाहती। लव स्टोरीज के लिए नया मार्केट खुला, लेकिन जो चीज़ किसी ताज़ा महक की तरह आई थी, अब मेकर्स उसे भी बासी बनाने पर आतुर हो गए। DDLJ जैसी फिल्में इंडिया से बाहर भी खूब पसंद की गई। 90s के दूसरे हिस्से में मेकर्स ने इंडियन ऑडियंस से आंखें मीचकर बाहर का रुख करना शुरू किया। अब वो सिर्फ ओवरसीज डिस्ट्रीब्यूशन को ध्यान में रखकर फिल्में बनाना चाहते थे। जबरदस्ती स्विट्जरलैंड और लंदन में शूट किए गए गानों के लिए भारतीय कहानियों में जगह बनाई गई। उस दशक के अंत तक ये ट्रेंड चलता रहा।
नई सदी के पहले दिन film trade magazine Film Information का एडिशन बाजार में उतरा। उसके एडिटोरियल का टाइटल था is the film industry okay, यानी कि फिल्म इंडस्ट्री ठीक है। आर्टिकल ने इस बात की आलोचना की कि मेकर्स धड़ल्ले से सिर्फ ओवरसीज टेरिटरी को ध्यान में रखकर फिल्में बना रहे हैं। इसे खतरनाक ट्रेंड कहा गया। जल्द ही ये सब बदलने वाला था। साल 2001 तक नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर के नाम पर सिर्फ राजश्री ग्रुप था। सिर्फ वही लोग पूरे देश में फिल्में डिस्ट्रीब्यूट कर पा रहे थे। 2003 में कॉर्पोरेट्स की एंट्री हुई। इंडस्ट्री में एक व्यवस्था बनने लगी। कॉर्पोरेट प्रोड्यूसर अपने हिसाब से फिल्में बनाकर डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते थे। वायाकॉम और यूटीवी जैसे प्लेयर्स की एंट्री हुई। आगे चलकर वाईआरएफ ने भी अपना डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तैयार किया। बीते साल आई जवान का ओवरसीज डिस्ट्रीब्यूशन वाईआरएफ ने ही संभाला था। आज के समय में कई स्टार्स अपनी फिल्में खुद डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है, ये काम राजेश खन्ना और Amitabh Bachchan के ज़माने से होता आया है। डिस्ट्रीब्यूटर सबसे बड़ा रिस्क लेता है। एक बार प्रोड्यूसर को उसका पैसा मिला, उसके बाद वो सुनिश्चित हो सकता है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर को फिल्म की मार्केटिंग का भी ध्यान रखना पड़ता था। ऐसे में डिस्ट्रीब्यूटर जितना बड़ा रिस्क लेता था, उतने ही बड़े इनाम की संभावना भी होती थी। यही वजह है कि 60 और 70 के दशक में स्टार्स ने खुद अपनी फिल्में डिस्ट्रीब्यूट की। कई बार ऐसा भी होता था कि किसी स्टार के दोस्त ने कहा कि यार मेरी पिक्चर चला दो, चाहो तो डिस्ट्रीब्यूशन में अपना कमीशन ले लेना। इस केस में भी स्टार्स फिल्मों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया करते थे। Salman Khan के पिता सलीम खान इंदौर के रहने वाले थे। तरन आदर्श बताते हैं कि सलीम ने खुद CI circuit में फिल्म डिस्ट्रीब्यूट की है। ये गुजरे ज़माने की बात है। कॉर्पोरेट प्रोड्यूसर्स के आने के बाद पूरा सीन बदल चुका है। अब फिल्में पूरे देश और दुनिया में एक साथ डिस्ट्रीब्यूट होती हैं। इसमें कुछ क्रेडिट SS Rajamouli की फिल्म बाहुबली का भी है। उस फिल्म की तगड़ी कामयाबी ने साउथ इंडियन फिल्मों के दरवाजे मेन स्ट्रीम हिंदी ऑडियंस के लिए खोल दिए। अब फिल्में पैन इंडिया लेवल पर बनकर रिलीज हो रही हैं। ये पूरी जानकारी आपके लिए इकट्ठा की थी मेरे साथी यमन ने। मैं हूं गरिमा, आप देख रहे हैं Lallantop Cinema. शुक्रिया।